नमस्कार, राम राम, जय गौ माता मित्रों, कैसे है? और आज आप सबको mahashivratri की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और कहीं न कहीं mahashivratri का पर्व है जो हमें प्रकृति के साथ जोड़ता है और देशी गोवंश है हमारा, उसके साथ जोड़ने का संदेश भी देता है। और आज के दिन का खैर धार्मिक महत्व तो बहुत है ही कि इस दिन भगवान shiv और माता पार्वती का विवाह हुआ था और माना ये भी जाता है कि भाई सृष्टि का जो प्रारंभ है वो इसी दिन से हुआ था, तो वो तो अपनी जगह पे है ही। उसके अलावा जो आज हम आ, shiv मंदिरों में जाके जलाभिषेक करते हैं, दुग्ध से अभिषेक करते हैं, जो देशी गोवंश का दूध ले जाके उसका अभिषेक करते हैं, तो कहीं ना कहीं मुझे ये लगता है कि जो आ, ये जो भावना है हमें कहीं ना कहीं प्रकृति के साथ से, अपने देशी गोवंश के साथ से जोड़ती है। क्योंकि हम अगर देखें तो शिवलिंग के बिल्कुल सामने नंदी की मूर्ति रहती है और नंदी की मूर्ति ही देशी गोवंश का प्रतीक है। वो हमें देशी गोवंश से जुड़ने की कहीं न कहीं प्रेरणा देता है। तो उसको हम एक दिन के लिए जाके अगर हम देशी गोवंश के दूध से दुग्धा अभिषेक भी करें और बाकी दिन हम देशी गोवंश का तिरस्कार करें तो ये ठीक नहीं है। तो हमें अपने जीवन में भी इसके ऊपर अमल करना चाहिए। तो हम कैसे कर सकते हैं? तो बाकी दिन भी हमें देशी गोवंश का जो दूध है वो उपयोग में लाना चाहिए और हमें इस प्रकार के गोपालकों से इस प्रकार के गोवंश का दूध उपयोग करना चाहिए जिस जिसके ऊपर कोई अत्याचार नहीं हुआ हो, जिसके ऊपर कोई क्रूरता नहीं हुई हो। ऐसा नहीं कि भाई कोई देसी गोपालक है, मैं तो देशी गोवंश का दूध उससे लेता हूँ और ये तो अच्छी बात है, लेकिन हमें ये भी देखना है कि ऐसा नहीं है कि वो उसका दूध खाने के बाद में उसको सड़कों पर भूखा मरने के लिए छोड़ देता है और जब दूध नहीं देती है तो उसकी आ, कोई परवाह नहीं करता है। तो ऐसे दो अगर हम आ, गोपालक से दूध भी ले या जो भी मिल्क प्रोडक्ट आप ले रहे हैं अपने दैनिक जीवन में आप जो काम में ले रहे हैं, तो उनका कोई महत्व नहीं रह जाता। तो हमें ये है कि सिर्फ हमें जलाभिषेक या दुग्धाभिषेक करके ही हमें अपने कर्तव्य की इतिश्री नहीं करनी है। हमें अपने जीवन में भी उस नंदी और उस देसी गोवंश का महत्व समझते हुए हमें अपनी जो हो सकता है वो जो हमसे बन पड़े वो करना चाहिए। और हमसे यही बन पड़ा, अगर आप गोपालन नहीं कर सकते, गायें नहीं रख सकते, आप शहर में रहते हो, तो हमें देसी गोवंश का कहीं से भी ऐसे देसी गोपालक को ढूंढ से ढूंढ कर उसका देसी गोवंश का दूध काम में लेना चाहिए। अगर ऐसी कोई कंपनी भी अगर देसी गोवंश का दूध अगर बेच रही हो तो उसको भी हमें सपोर्ट करना चाहिए। लेकिन साथ में हमें ये भी देखना चाहिए कि अहिंसक तरीके से वो दूध उत्पादित किया हुआ होना चाहिए, यानी कि गोवंश पे अत्याचार भी नहीं हो और ये साथ जो आ, आ, चलने की भावना है, जो सहप्रवृत्ति है प्रकृति के साथ में, उसका संतुलन बनाते हुए हम आगे चलेंगे तो हमारा जीवन भी अच्छा रहेगा और mahashivratri मनाने की भी मायने भी सही अर्थों में प्रतिपादित होंगे। तो मुझे ये लगता है कि हमें सिर्फ महाशिवरात्रि के दिन में शिव मंदिर में जाके अभिषेक करने से ही आ, हमें कर्तव्य की तीसरी नहीं कर लेनी चाहिए, बल्कि हम आगे बढ़कर प्रकृति को समझना चाहिए और देसी गौवंश के साथ में कोशिश ये रहनी चाहिए कि हम उससे जुड़ाव करें। तो अंत में mahashivratri की बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं एक बार आपको फिर से, और इस पर आप जरूर विचार कीजिए। धन्यवाद। जय गौ माता, राम राम, जय शिव शंकर।